Learn Arduino without hardware series में आप लोगों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है blink and L E D circuit with Arduino in Tinkercad. तो हमारे सामने एक सर्किट है, इस सर्किट को थोड़ा एनालाइज करते हैं। स्टार्ट सिमुलेशन में क्लिक करके हम देखते हैं कि वो एलईडी ब्लिंक वाला सर्किट कैसे काम कर रहा है। एलईडी ब्लिंक हो रहा है। अब देखो ये सर्किट बनाने में क्या क्या कंपोनेंट लगा है। सबसे पहले एक Arduino बोर्ड, उसके बाद एक रेजिस्टेंस और एक एलईडी। पहले रेजिस्टेंस के बारे में बात करते हैं। रेजिस्टेंस एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो को रिड्यूस करता है। तो हमें क्यों रेजिस्टेंस चाहिए? क्योंकि एलईडी बहुत लेस पावर कंज्यूम करता है। मैक्सिमम बीस पॉइंट ज़ीरो मिली एम्पियर काफी है एलईडी के लिए। बट ये जो पिन थर्टीन है वो जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेगा तो वो डायरेक्ट फाइव वोल्ट सप्लाई करेगा। अगर बिना रेजिस्टेंस के हम सर्किट बनाए तो क्या होगा? रेजिस्टेंस को डिलीट कर दो और उसको डायरेक्टली कनेक्ट करो। अभी कनेक्शन हो गया, सिमुलेट करके देखो, ये तो एलईडी ग्लो हो रहा है, लेकिन एक मैसेज आया, current through this L E D pin is fifty point zero milli ampere, जो एलईडी के लाइफ के लिए सही नहीं है। तो समझ में आया आप, बिना रेजिस्टेंस के एलईडी खराब हो सकती। Now let me take this L E D again. अभी रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर दिया। अब ये जो रेजिस्टेंस है उसको आप बोथ साइड से कनेक्ट कर सकते हैं। इसको रोटेट कर दो, ठीक है, रोटेट करने से भी अपना काम होगा। तो उसमें पोलैरिटी नहीं है, बोथ साइड में इक्वली इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होता है। और इसका जो कलर कोड है वो उसके पावर के हिसाब से है। देखो अभी किलो ओम्स है, हमने उसको ओम सिलेक्ट किया और उसको अभी जिसका कलर है एक brown, black and some silver colour, अगर हम उसको वन ट्वेंटी करते हैं कलर चेंज हो गया। वैसे ही उसको अगर टू ट्वेंटी करते हैं कलर चेंज हो गया। तो ये ये हमको याद रखना है कि रेजिस्टेंस का कैपेसिटी हम कलर कोड से सिलेक्ट करते हैं। Now let's come to the programming part. तो ये जो Arduino स्टार्ट सिमुलेशन के बाद एलईडी ब्लिंक करता है वो कैसे करता है, उसके पीछे एक प्रोग्राम है और वो प्रोग्राम हम कैसे लिखते हैं। ये जो कोड एडिटर है उसमें क्लिक करो। Now see there are some code, सब कोड को डिलीट कर देते हैं। राइट साइड पे जो सी प्लस प्लस कोडिंग है वो भी डिलीट हो गया। Now pin thirteen को हम आउटपुट करना है। ये तो बेसिकली Arduino का आउटपुट पिन में से एक है जिसमें एक एलईडी लगाना है और उसको ग्लो करना है। तो आउटपुट में जाके set built in L E D to high ये ब्लॉक लिया, साथ ही साथ में सेटअप के अंदर एक लाइन ऑफ कोड आ गया। देखो pin mode L E D built in output. तो Arduino programme में सबसे पहले एक सेटअप फंक्शन होता है जिसमें हमको पूरे सर्किट का कॉन्फ़िगरेशन बताना होता है कि कौन सा पिन हम इनपुट के हिसाब से यूज करेंगे, किस पिन को हम आउटपुट के हिसाब से करेंगे। तो उसमें हो गया। नेक्स्ट हम कंट्रोल में जाएंगे, वेट ब्लॉक लिया, जो एलईडी है वो एलईडी ग्लो होने के बाद एक मिनट वेट करेगा। Set built in L E D to high, उसके बाद एक वेट ब्लॉक हम लेंगे जिसमें वन सेकेंड है और उसको हम चेंज कर सकते हैं सेकंड टू मिली सेकेंड। तो ब्लॉक में हम सेकंड मिली सेकेंड दोनों डिफाइन कर सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम जब हम LED को ऑन किया, set built in LED, ये जो हाई है इसका मतलब Arduino के भाषा में ऑन करना, किसी पिन को पावर सप्लाई करना। फिर हम एक डिले करेंगे वेट ब्लॉक के साथ, तो वहां पे डायरेक्टली डिले वन थाउजेंड आ गया क्योंकि वहां पे हमने सिलेक्ट किया वन सेकेंड। अगर हम उसमें मिली सेकेंड करेंगे तो वहां पे वन मिली सेकेंड दिखा रहा है, लेकिन वहां पे अगर हम सेकंड में करेंगे तो वन थाउजेंड मिली सेकेंड। नेक्स्ट हमें पिन थर्टीन को ऑफ करना है, तो ऑफ के लिए Arduino के भाषा में हम लो लिखेंगे, फिर एक वेट ब्लॉक देंगे। ये हो गया हमारा प्रोग्राम। तो अगर आपको सी प्लस प्लस टफ लग रहा है, नो प्रॉब्लम, आप ब्लॉक का रेफरेंस ले सकते हो, ब्लॉक को देख के आप कोड कर सकते हो। किसी भी जगह पे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि सी प्लस प्लस में कैसा होगा, आप ब्लॉक में एक ब्लॉक में से एक कोड लिख दो, आपको सी प्लस प्लस का कोडिंग मिल जाएगा। पर उसके लिए आपको सिलेक्ट करना है ये जो ब्लॉक प्लस टेक्स्ट वाला ऑप्शन कोड एडिटर में। ओके, अब हमारा प्रोग्राम रन करके देख। कोड ब्लॉक को हटा दो, स्टार्ट सिमुलेशन, सर्किट काम कर रहा है। ओके, स्टॉप कर देते हैं। कोड ब्लॉक को थोड़ा मॉडिफाई करते हैं। ये सेकंड के जगह पे हम मिली सेकंड लिखेंगे और उसमें फाइव हंड्रेड कर देंगे। देखो राइट साइड में टेक्स्ट बेस्ड कोड में भी फाइव हंड्रेड हो गया। इस जगह पे मिली सेकंड करते हैं, फाइव हंड्रेड कर देते हैं और करस्पॉन्डिंग राइट साइड का लाइन भी ऐसा हो गया। कोड ब्लॉक को हाइड करके हम सिमुलेशन करते हैं। ब्लिंकिंग स्पीड थोड़ा ज्यादा हो गया, ठीक है, उसको स्टॉप कर देते हैं और कुछ मॉडिफाई कर सकते हैं हम उसमें हंड्रेड देके देखते हैं। स्टार्ट सिमुलेशन, ब्लिंकिंग बहुत फास्ट हो गया। That means ये जो पिन है उसको हम बहुत कम टाइम के लिए ऑन कर रहे हैं, हंड्रेड मिली सेकेंड्स के लिए ऑन किया, फिर उसको ऑफ कर दिया और हंड्रेड मिली सेकेंड वेट किया। बस यही प्रोग्राम रिपीट होते जा रहा है। अब टेक्स्ट बेस्ड कोड को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। जब भी हम Arduino प्रोग्राम लिखेंगे Arduino I D में, तो सबसे पहला जो फंक्शन होगा वो सेटअप फंक्शन होगा। थ्रू this setup function हमको Arduino microcontroller को बताना पड़ेगा कि कौन सी पिन को हम इनपुट ले रहे हैं। तो अभी जो पिन नंबर थर्टीन है वो बिल्ट इन LED है, that means वो Arduino board के साथ बाय डिफॉल्ट कनेक्टेड है, इसलिए उसको सेट बिल्ट इन आया है। आपका सेटअप होने के बाद आपको नेक्स्ट फंक्शन पे देखना है। देखो digital write L E D built in high. Digital write एक फंक्शन है जो Arduino microcontroller को इंस्ट्रक्शन देता है कि जो LED built in है, that means pin number thirteen है, उसको ऑन करो। ये कांस्टेंट वैल्यू है। जब हम हाई लिखेंगे तो माइक्रोकंट्रोलर को समझ में आएगा कि उसमें फाइव वोल्ट सप्लाई देना है। फिर हमने वेट ब्लॉक लिया, जिसको हम टेक्स्ट बेस में डिले फंक्शन में हंड्रेड मिली सेकेंड दिया है। उसके साथ देखो एक फॉरवर्ड स्लैश वाला एक लाइन होता है जिसको हम कमेंट कहते हैं। बेसिकली ये माइक्रो कंट्रोलर के लिए नहीं है, ये प्रोग्रामर के लिए है। एज ए प्रोग्रामर आप किसी जगह पे किसी एक पर्टिकुलर फंक्शन को या तो किसी वेरिएबल को यूज कर रहे हैं, किस लिए यूज कर रहे हैं, वो ध्यान में रखने के लिए हम कमेंट यूज करते हैं। Wait for hundred millisecond comment के बाद में है। तो फिर एक डिजिटल आउटपुट जो है उसको हम ऑफ करने के लिए डिजिटल राइट फंक्शन यूज करते हैं और उसका जो कांस्टेंट वैल्यू है उसको हम लो कर देते हैं। समझ में आया? तो अभी तक आपने एक सर्किट बनाना सीख लिया, कैसे एक सर्किट को रन करते हैं वो सीख लिया। तो आप फिजिकल Arduino सर्किट बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। You may have a question कि tinkercad में तो हमने कर लिया, अभी Arduino में ये कोड कैसे लेंगे? तो वेरी सिंपल बात यह है कि आप ये कोड ब्लॉक को कॉपी करो। सिंपल सी बात यह है, ये जो text based C plus plus coding है उसको आप कॉपी करो और Arduino I D जो है उसमें जाके पेस्ट कर दो। नॉर्मली Arduino board में हम U S B computer के साथ कनेक्ट करके प्रोग्राम को डाउनलोड करते हैं। सेकंड ऑप्शन यह है कि आप ये जो डाउनलोड कोड है उसमें क्लिक करो, ऑटोमेटिक कोड डाउनलोड हो जाएगा। इसमें डबल क्लिक करो, आपका Arduino I D जो कंप्यूटर में इंस्टॉल है उसी में वो ऑटोमेटिक खुलेगा। तो ये बेसिक सर्किट था। नेक्स्ट प्रोग्राम में हम L E D, Arduino board और ब्रेडबोर्ड को कैसे कनेक्ट करके सर्किट बनाते हैं वो हम देखेंगे। उसके साथ मल्टीपल एलईडीज को कैसे हम कनेक्ट करते हैं और उसको प्रोग्राम कैसे करते हैं वो प्रोग्राम देखने वाला हूँ नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। I hope आपको समझ में आया। अगर कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना। Thank you.